ये है आईफोन 13 मिनी जो कि रन कर रहा है iOS 16 पे, एंड ये है iQOO Z5 जिसको मैंने कस्टमाइज़ किया है iOS 16 की तरह। तो अगर आप भी एक iQOO या vivo यूज़र हो और अपने डिवाइस में iOS 16 का फील लेना चाहते हो, या मैं ये कहूँ कि अपने डिवाइस को iOS 16 की तरह कस्टमाइज़ करना चाहते हो, तो बस इस वीडियो पे एंड तक बने रहिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हो TrickyboySid चैनल। स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास है iQOO का Z5। तो किसी भी iQOO या vivo के डिवाइस में iOS 16 का लुक पाने के लिए आपको कुछ फाइल्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन के लिंक से उन सारे फाइल्स को डाउनलोड कर लेना है। सारे फाइल्स को डाउनलोड करने के बाद से आपने एक ऐप इंस्टॉल किया होगा जिसका नाम है आई Launcher, उसको सबसे पहले ओपन करना है। अब जब आप इसको फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो इसका इंटरफेस कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। तो आपको नेक्स्ट पे टैप करते हुए इस ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करोगे तो यहाँ पे एक परमिशन का पॉपअप आएगा, तो आपको ओके पे टैप करके यहाँ से एक परमिशन आएगा ग्रांटेड करने के लिए, तो आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। अब इस Launcher के अंदर का जो इंटरफेस है वो आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। तो इस Launcher को स्टार्ट करने के लिए इसको सबसे पहले as a default launcher set करना होगा। तो इसके लिए आपको मेक डिफॉल्ट Launcher पे टैप करना है एंड यहाँ से आई Launcher को as a default launcher set कर लेना है। डिफ़ॉल्ट Launcher सेट होने के बाद से आपका iQOO या जो vivo का डिवाइस है वो कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपके जो भी ऐप्स थे उनके जो आइकन्स हैं वो यहाँ पे प्रॉपर आपको iOS की तरह देखने को मिल जा रहे हैं। बाकी यहाँ पे आप स्लाइड करके अपने सारे ऐप्स को होम स्क्रीन से ही एक्सेस कर सकते हो। बाकी लास्ट में आपको यहाँ पे एक iOS की तरह ऐप लाइब्रेरी भी देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आपको कुछ कस्टमाइजेशन करने की ज़रूरत है, तभी जाके आपके iQOO या जो vivo का डिवाइस है उसमें आपको प्रॉपर iOS 16 का लुक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो फ्रंट पेज वाला यानी जो होम स्क्रीन का फर्स्ट पेज है इसको मैं कस्टमाइज़ करके दिखाता हूँ कि आपको कैसे कस्टमाइज़ करना है। मैं फास्ट फॉरवर्ड में करके दिखा देता हूँ, आप आराम से अपने पसंदीदा ऐप्स को चुन करके अपने होम मेन होम स्क्रीन पर ऐड करके कस्टमाइज़ कर सकते हो। तो आपको कुछ इस तरीके से अपने मेन होम स्क्रीन को कस्टमाइज़ कर लेना है। जैसे कि मैंने आपको बोला कि आप अपने हिसाब से अपने पसंदीदा ऐप्स को चुन करके अपने होम स्क्रीन पे ऐड कर सकते हो और कुछ इस तरीके से इस लेआउट में अपने होम स्क्रीन को आप कस्टमाइज़ कर लेना। और चूंकि विजिट आपने देखा है कितना आ, आ, आसान है ऐड करना, आपको बस नॉर्मली होम स्क्रीन पे टैप किए रहना है, प्लस पे टैप करना है एंड इसी Launcher में आपको काफ़ी सारे विजिट्स देखने को मिल जाएंगे। लाइक क्लॉक का हो गया, काउंटर का हो गया, कैलेंडर हो गया, फोटोज़ हो गया, बैटरी हो गया, वेदर हो गया, कॉन्टैक्ट्स हो गया। और यहाँ तक कि आप अगर कोई ऐप्स के भी विजिट चाहते हो तो यहाँ से आप आ, उन ऐप के विजिट को ऐड कर सकते हो। तो इस तरीके से आप यहाँ पे विजिट ऐड कर लेना और अपने पसंदीदा ऐप्स को ऐड कर लेना। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो अब आपको थोड़ा ऑलमोस्ट यहाँ पे iOS 16 वाला फील मिल रहा होगा।
अब आपने और भी कुछ ऐप्स इंस्टॉल किए होंगे, जिसमें सबसे पहले आपने एक ऐप इंस्टॉल किया होगा जो कि है एक्स Status Bar करके। अब चूंकि ये सारी चीज़ें ऑप्शनल हैं, अगर आप चाहो तो यूज करना, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो मेरा Status Bar है वो यहाँ पे फन टच वाला ही है, जो कि अभी आप देख सकते हो इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। तो आपको सबसे पहले उस एक्स Status Bar वाले ऐप को ओपन करना है। तो यहाँ पे मैं इस ऐप को ओपन करता हूँ एंड ओपन करने के बाद से यहाँ पे कुछ term of service terms of service आएगा, आपको ओके पे टैप कर देना है, एक्सेप्ट कर देना है। अब यहाँ से आपसे ये दो परमिशन मांगेगा, तो आप इस दोनों परमिशन को फटाफट ग्रांटेड कर देना। जैसे आप इसके दोनों परमिशन को ग्रांटेड करोगे तो यहाँ पे ग्रांटेड करते ही आपका जो Status Bar है वो कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको एक नॉच का भी स्टाइल मिल गया। तो आपको ओके पे टैप करना है, यहाँ पे एक परमिशन आएगा, इसको ग्रांटेड कर देना है एंड सबसे पहले नॉच व्यू वाले ऑप्शन को यहाँ पे डिसेबल कर देना है, क्योंकि ये इतना बढ़िया इसमें नहीं लग रहा। डिसेबल करने के बाद से आपको थ्री डॉट पे टैप करना है एंड यहाँ पे आपको Status Bar कस्टमाइज़ करने के कुछ ऑप्शन मिल जाएंगे। लाइक अगर आप इनेबल टाइम, यहाँ पे टाइम फॉर्मेट को चेंज करना चाहते हो तो इसको इनेबल कर सकते हो। फिर यहाँ पे अगर आप बैटरी टेक्स्ट चाहते हो तो इसको भी इनेबल कर सकते हो। फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा auto change status bar colour, तो आपको इसको भी इनेबल कर देना है। फिर और भी ऑप्शन मिल जाते हैं like auto hide status bar, ये सारी चीज़ें, इनेबल फोर जी टेक्स्ट अगर आप चाहो तो ये भी कर सकते हो। इसके अलावा स्टेटस सेटिंग में आप टैप करके इसके कलर वगैरह, साइज, पोजीशन, ये सारी चीज़ें अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तो इस, इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपके डिवाइस में, यानी आपके iQOO या vivo के डिवाइस में यहाँ पे iOS 16 वाला Status Bar यहाँ पे इनेबल हो गया। अब बारी आती है iOS 16 के कॉल स्क्रीन की। तो इसके लिए भी आपने एक ऐप इंस्टॉल किया होगा जिसका नाम है iCallScreen। तो आपको इसको ऐप को, इस ऐप को ओपन करके इसको as a default dialer set कर लेना है। तो जैसे आप इसको as a default dialer set करोगे तो आपको कुछ इस टाइप का iOS 16 वाला डायलर भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको Status Bar और डायलर पैड आपको यहाँ पे प्रॉपर iOS 16 वाला देखने को मिल गया। अब बारी आती है कंट्रोल सेंटर, लॉक स्क्रीन और यहाँ पे नोटिफिकेशंस की। तो इसके लिए आपको इसी Launcher के ऐप को ओपन करना है एंड इसके अंदर आपको यहाँ पे ऊपर ही मिल जाएगा lock screen, notification, control center, assistive touch, तो सबसे पहले आपको लॉक स्क्रीन पे टैप करना है, ओके पे टैप करना है, टर्म एंड कंडीशन जो भी है यहाँ पे सर्विस वाला इसको एक्सेप्ट करके ओके पे टैप करना है, फिर इस पे टैप करना है एंड यहाँ पे आपसे ये कुछ परमिशन मांगेगा तो आप, आपको इसके सारे परमिशन को ग्रांटेड कर देना है।
Dynamic Island.
जैसे ही आप इसके सारे परमिशन को ग्रांटेड करोगे तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक प्रीव्यू लॉक स्क्रीन, एक इनेबल लॉक स्क्रीन और एक डिसेबल सिस्टम लॉक। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपका जो भी iQOO या vivo का डिवाइस है और उसमें आप जो भी पैटर्न, पिन, पासवर्ड या फिंगरप्रिंट जो भी एज अ सिक्योरिटी के तौर पे लॉक स्क्रीन पे लगाए हुए हो, तो इस लॉक स्क्रीन को यूज करने के लिए उनको आपको बंद करना पड़ेगा, नहीं तो ये दोनों एक दूसरे में मर्ज हो जाएंगे, जो थोड़ा आपको एकदम क्रैश टाइप का फील कराएंगे या कभी-कभी क्रिंज भी लगेंगे। तो इसलिए आप सेफ्टी साइड के लिए उसको सबसे पहले बंद कर देना। अब कैसे बंद करना है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको आ जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में एंड सेटिंग में आने के बाद से सबसे पहले आपको आना है यहाँ पे सिक्योरिटी वाले में। सिक्योरिटी वाले में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे स्क्रीन लॉक का, तो इस पर आपको टैप करना है एंड जो भी आपका स्क्रीन लॉक है वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नन करके, तो आपको नन पे टैप कर देना है। नन पे जैसे आप टैप करोगे तो यहाँ पे एक पॉपअप आएगा रिमूव डिवाइस प्रोटेक्शन फीचर्स का, तो आपको रिमूव पे टैप कर देना है। जैसे आप रिमूव पे टैप करोगे तो यहाँ आपके डिवाइस का जो भी सिक्योरिटी था, पैटर्न, पिन, पासवर्ड, वो यहाँ पे हट गया। अब जैसे ही आपका यहाँ पे पासवर्ड रिमूव हो जाएगा तो आपको फिर से आ जाना है आई Launcher पे, क्योंकि यहाँ पे जो आपने पासवर्ड रिमूव कर दिया उसके बाद से यहाँ पे आप अगर आपको मैं दिखाऊँ, जैसे कि यहाँ पे मैं अगर फ़ोन को लॉक करता हूँ और अनलॉक करता हूँ तो यहाँ पे डायरेक्ट ये सीधे होम स्क्रीन पे आएगा, यहाँ पे कोई भी लॉक स्क्रीन देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ फिर से इस Launcher के अंदर और यहाँ पे मैं इनेबल लॉक स्क्रीन को इनेबल कर देता हूँ। अगर आप पासवर्ड एंटर करना चाहते हो तो आप पासवर्ड वाले यहाँ पे चेक बॉक्स को इनेबल कर देना और यहाँ पे जो भी पासवर्ड देना है वो आपको एंटर करना है। पासवर्ड एंटर करने के बाद से यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा चेंज पासवर्ड का, अगर आप बदलना चाहो बाद में बदल सकते हो। तो प्रीव्यू लॉक स्क्रीन पे टैप करके यहाँ पे आप देख सकते हो आपको कुछ इस टाइप का iOS 16 स्टाइल का यहाँ पे लॉक स्क्रीन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप नीचे से स्वाइप अप करके इसको ओपन कर सकते हो। अब बारी आती है लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज़ करने की, तो इसके लिए आपको वॉलपेपर वाले सेक्शन में आना है, ऐड न्यू वॉलपेपर पे टैप करना है एंड यहाँ पे आपको जो इंटरफेस मिलेगा वो आपको हूबहू iOS 16 के लॉक स्क्रीन की तरह ही देखने को मिलेगा। एकदम आपको इसी तरह का इंटरफेस आपको iOS 16 में मिलता है कस्टमाइज़ करने वाला। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, बस मैं यहाँ पे ये वाला जो iOS 16 का ऑफिशियल वाला है इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड इसको सेलेक्ट करने के बाद से आपको यहाँ पे टाइम वगैरह भी कस्टमाइज़ करने का ऑप्शन मिलेगा, जैसे आपको iOS 16 में मिलता है। तो यहाँ पे मैं ये दोनों चीज़ें सेम ऐसे ही रहने देता हूँ। बस मैं यहाँ पे टाइम वाले पे टैप करके इसका जो फॉन्ट है ये मैं चेंज कर देता हूँ। एंड यहाँ पे जो लास्ट पार्ट है इस पे मैं टैप करके यहाँ पे कुछ विजिट ऐड कर देता हूँ, लाइक ये हो गया, बैटरी का हो गया एंड ये अलार्म का हो गया, और मैं डन पे टैप कर देता हूँ। डन पे टैप करने के बाद से आपका लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे मैं फ़ोन को लॉक करता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो अभी यहाँ पे जो मैंने कस्टमाइज़ किया वो यहाँ पे दिख रहा है। अब इसको आपको सेट करना होगा। अब मैं यहाँ पे फ़ोन को लॉक करता हूँ, फिर इसको अनलॉक करता हूँ, तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का आया, पुराना वाला ही। अब आपको क्या करना है, जैसे आपको iOS 16 के लॉक स्क्रीन पे कस्टमाइजेशन मिलता है वैसे आपको यहाँ भी मिलेगा। आपको बस इस पे टैप किए रहना है एंड यहाँ से आपको नए वाले लॉक स्क्रीन को अप्लाई कर देना है। एंड अब आपका जो लॉक स्क्रीन है वो एकदम प्रॉपर iOS 16 वाला देखने को मिलेगा। यहाँ पे स्वाइप अप टू अनलॉक लिखा हुआ है, जैसे आप स्वाइप अप करोगे तो ये पासकोड पूछेगा, तो आप अपना पासकोड डाल के अपने फ़ोन को ओपन कर सकते हो। अब बारी आती है नोटिफिकेशन की, तो यहाँ पे आप इनेबल नोटिफिकेशन पे टैप करना और यहाँ से आपका नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिल जाएगा। जो भी नोटिफिकेशन होंगे वो यहाँ से आप देख सकते हो। अब बारी आती है यहाँ पे कंट्रोल सेंटर की, तो कंट्रोल सेंटर के लिए भी आपको एक परमिशन की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, तो आप इसको यहाँ पे इनेबल कर देना। जैसे आप इसको इनेबल करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा इनेबल कंट्रोल सेंटर का, तो इसको भी आप इनेबल कर देना। एंड इनेबल करते ही जैसे आप यहाँ से स्वाइप डाउन करोगे तो आपको यहाँ पे iOS 16 वाला कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह कि इसमें आपको जितने भी ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं वो सारे वर्किंग कंडीशन में है। बस आपको एक बार इनका इनके परमिशन को ग्रांटेड करना होगा। लाइक अगर मैं ब्लूटूथ पे टैप करता हूँ तो ये मुझसे परमिशन मांगेगा और एक बार मैं इसके परमिशन को ग्रांटेड कर दूंगा तो दोबारा मैं ब्लूटूथ पे टैप करूंगा तो ये डायरेक्टली यहीं से ऑन हो जाएगा।
इस तरीके से यहाँ पे आप, आप कंट्रोल सेंटर को इनेबल करके और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे कंट्रोल सेंटर को कस्टमाइज़ करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन और मिल जाते हैं जो कि ऑप्शनल है, ये अगर आपको यूज करना हो तो कर लेना। एक असिस्टिव टच है तो इसका भी कस्टमाइजेशन इसी में मिल जाएगा।
और एक डायनेमिक आइलैंड है। अगर आपको डायनेमिक आइलैंड वाला फीचर पसंद आता है और आपको अच्छा लगता है तो आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो। काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, मैंने टेस्ट किया हुआ है, पर मुझे उतना अच्छा नहीं लगता तो मैं इनेबल यहाँ पे नहीं करता हूँ।
फिर यहाँ पे आपको मिलता है लेआउट का ऑप्शन, जिसमें आप ऐप के आइकन के साइज वगैरह यहाँ पे अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हो। फिर यहाँ पे नेविगेशन बार अगर आप चाहो तो इनेबल कर सकते हो। आईफोन 8 का डॉक स्टाइल चाहिए तो उसको भी यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। नॉच वगैरह का इफेक्ट चाहिए तो आप यहाँ से डिसेबल इनेबल कर सकते हो। बाकी यहाँ पे थीम का एक ऑप्शन मिलता है, तो आपको डार्क या लाइट कैसा चाहिए वो यहाँ से आप सेट कर लेना, नहीं तो यहाँ मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक पे टैप कर देता हूँ। इसके बाद से आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है चेंज आइकन का, जिस पे अगर आप टैप करके अगर आप चाहते हो किसी ऐप का आइकन अगर आपको iOS की तरह नहीं मिल रहा है तो यहाँ से आप उस ऐप के आइकन को चेंज कर सकते हो। लाइक यहाँ पे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे प्रॉपर आपके सारे ऐप्स देखने को मिलेंगे। फिर आप चाहो तो यहाँ पे जो ऐप का लेबल है वो भी एडिट कर सकते हो। फिर ऐप लाइब्रेरी को अगर कस्टमाइज़ करना चाहते हो लेबल के साथ वो भी कर सकते हो। फिर यहाँ पे हिडन ऐप का एक सेक्शन मिल जाता है। फिर यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलता है ऐप क्लोजिंग एनिमेशन का, तो इसको आपको यहाँ पे इनेबल कर देना है। फिर आपको एक ऑप्शन मिलता है नोटिफिकेशन बैजेस का, तो इसको भी इनेबल कर देना है। एंड ये सारी चीज़ें करने के बाद आपका जो पूरा इस Launcher का कस्टमाइजेशन था वो कंप्लीट हो गया। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे अब ये जो मेन आपका होम स्क्रीन है वो देखने को मिल रहा है। एंड जैसे कि मैंने आपको बोला कि आप कंट्रोल सेंटर से सारी चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जितने भी ऑप्शन है वो सारे वर्किंग कंडीशन में है। तो यहाँ से आप म्यूजिक को प्ले पॉज भी कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप म्यूजिक वाले पार्ट पे थोड़ी देर टैप किए रहते हो तो आपको एकदम iOS style का म्यूजिक प्लेयर का एक यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ से आप म्यूजिक को प्ले पॉज कर सकते हो, वॉल्यूम को भी कम ज़्यादा कर सकते हो। अब लास्ट में बारी आती है कीबोर्ड की, तो इसके लिए भी आपने एक ऐप इंस्टॉल किया है जिसका नाम है Apple Keyboard. तो इसको आपको ओपन करना है एंड जब आप इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे इनेबल इन सेटिंग आएगा, तो यहाँ से इसको आप इनेबल कर देना। फिर ओके पे टैप, ओके पे टैप एंड यहाँ पे फिर स्विच पे टैप करके यहाँ से Apple Keyboard को सेलेक्ट करके फिनिश कर देना एंड यहाँ से लाइट थीम सेलेक्ट कर लेना। चाहो तो आप डार्क वाला भी सेलेक्ट कर सकते हो। एंड अब आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का iOS 16 वाला कीबोर्ड भी देखने को मिल जाएगा। आप आराम से यहाँ पे टाइप कर सकते हो और प्रॉपर यहाँ पे आपको इमोजी वगैरह यहाँ पे जैसे उसमें मिलता है आपको सेम इसी इस कीबोर्ड में मिलेगा। नहीं तो आपको मैं एक इसका एक और यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन बता देता हूँ कि आप गूगल कीबोर्ड में भी iOS 16 वाला फील ले सकते हो। तो यहाँ से मैं जी बोर्ड सेलेक्ट करता हूँ एंड यहाँ से मैं गूगल कीबोर्ड को एक्सेस करता हूँ। अब आपको क्या करना है, आपको इमोजी वाले आइकन पे टैप किए रहना है, फिर सेटिंग पे आ जाना है एंड यहाँ आना है थीम में और आपको ये वाला थीम सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे की बॉर्डर का एक ऑप्शन होगा, इसको आपको इनेबल करके अप्लाई कर देना है। फिर आपको बैक आना है, टेक्स्ट करेक्शन में आना है, शो सजेशन स्ट्रिप होगा, इसको डिसेबल कर देना है। बाकी ये सारे ऑप्शन आप खुद से देख लेना।
एंड को और कुछ नहीं करना है, बाकी आपको कुछ इस टाइप का iOS 16 से मिलता जुलता यहाँ पे एक आपको प्रॉपर ऑफिशियल गूगल कीबोर्ड ही मिल जाएगा। अब कीबोर्ड के बाद से एक चीज़ और रह जाता है, वो है iOS 16 का ऑफिशियल वॉलपेपर। अब आप चाहो तो यहाँ पे Launcher में अगर आप आते हो तो आपको एक वॉलपेपर का सेक्शन मिलता है यहाँ पे वॉलपेपर्स करके, तो यहाँ इसमें भी आपको वॉलपेपर काफ़ी सारे देखने को मिल जाएंगे। लेकिन मैंने यहाँ पे आपको एक iOS 16 का ऑफिशियल वॉलपेपर प्रोवाइड किया है, तो आप चाहो तो उसको भी यूज कर सकते हो। यहाँ से मैं वही वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड अप्लाई कर देता हूँ। तो वॉलपेपर सेट करने के बाद से अब आपके iQOO या vivo के डिवाइस में प्रॉपर iOS 16 वाला लुक देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ और रह जाता है कि आपने जो डायलर यहाँ पे iOS 16 वाला इनेबल करा था उसको आपको यहाँ पे डॉक में रखना है। तो इसके लिए आपको बस इस पे टैप किए रहना है, एडिट होम स्क्रीन पे टैप करना है। ये इसमें मैं डाल देता हूँ और यहाँ से मैं iCallScreen वाले डायलर को यहाँ पे लेते आता हूँ। अब यहाँ पे आपका प्रॉपर यहाँ पे iOS 16 वाला डायलर यहाँ पे ऐड हो गया। तो सारी चीज़ें कस्टमाइज़ करने के बाद से अब आपके iQOO या vivo के डिवाइस में प्रॉपर iOS 16 वाला लुक देखने को मिल जाएगा।
तो ये था पूरा कंप्लीट प्रोसेस अपने किसी भी iQOO या vivo के डिवाइस में iOS 16 के लुक को पाने का। तो I hope ये पूरा प्रोसेस आपको समझ में आया होगा, I hope ये कस्टमाइजेशन आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये पूरा प्रोसेस समझ में आया हो और ये कस्टमाइजेशन पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट में ज़रूर बताइएगा। बाकी ये वीडियो अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, स्पेशली उन लोगों के साथ शेयर कीजिएगा जो iQOO या vivo यूजर हैं, ताकि वो भी अपने डिवाइस में iOS 16 का फील ले सकें। बाकी अगर आप चैनल पे नए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पे टैप कर लीजिएगा, ताकि फ्यूचर में मैं जब भी कोई ऐसी इंटरेस्टिंग टेक और कस्टमाइजेशन वाली वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिल सके। तो तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। सी you soon.